हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। दोस्तों, SME IPOs की लाइन लगती हुई देखने को मिल रही है, लेकिन इसी बीच एक तगड़ा SME IPO जो है वो बाजार में आता हुआ देखने को मिला है, जिसकी ग्रे मार्केट दो लाख चालीस हज़ार रुपये पर चलती हुई देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली ये आईपीओ इस टाइप का आईपीओ अगर मिल गया तो आपकी लॉटरी जो है वो लगती हुई देखने को मिल जाएगी। एंड क्या है आईपीओ के फंडामेंटल्स, क्या है फाइनेंशियल्स, और एक लॉट पर आपको कितने पैसे लगाने होंगे, प्लस delaplex ipo पर भी हम इस वीडियो में पूरा विश्लेषण करने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं दोनों आईपीओ की। तो 25 तारीख को ओपन हो चुके हैं आईपीओ, 30 तारीख को आईपीओ क्लोज हो जाएंगे और एक और आईपीओ आने वाला है मेगाथर्म। ये तीनों आईपीओ आप देख लीजिए, जैसे अपने प्रीवियस तीन आईपीओ थे लॉसिको, कॉन्स्टेलेक और यूफोरिया, सिमिलरली ये तीनों आईपीओ भी रहते हुए देखने को मिलेंगे उस प्रकार के लिस्टिंग गेन वाले। फोन बुक तो और फोन बॉक्स तो और भी ज़्यादा दोस्तों आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। शुरुआत करते हैं fonebook ipo से। तो दोस्तों ये आईपीओ लगभग 20.37 करोड़ का है, 100% फ्रेश इशुएंस कंपनी जुटाती हुई देखने को मिली है। इस इशू की अगर बात करें तो कंपनी जो है, जैसा आप नाम में देख सकते हैं फ़ोन, कंपनी बेसिकली मोबाइल्स का बिजनेस करती हुई देखने को मिलती है। मोबाइल एक्सेसरीज जो है मैन्युफैक्चरर से लेती है, जैसे Vivo, Apple, Samsung, Oppo, Realme, Nokia, Narzo, Redmi, Motorola, LG and Micromax. इस टाइप के मोबाइल फ़ोन्स का कंपनी दोस्तों बिजनेस करती हुई देखने को मिलती है। Multi brand retailer of smartphones, जी हाँ ये वर्ड आप ध्यान रख लीजिए, मल्टी ब्रांड, सब तरह के ब्रांड्स कंपनी अपने आउटलेट पर रखती हुई देखने को मिलती है। एंड फाइनेंशियली अगर अपन देखेंगे तो आप देख सकते हैं लास्ट दो साल के रेवेन्यू के आंकड़े नौ नौ nine zero nine two lakhs, ये सब लैक्स पे नंबर है। तो अगर अपन कैलकुलेट करेंगे तो लगभग दोस्तों 90 करोड़ से कंपनी का बिजनेस जो है वो बढ़कर लगभग अपन कहेंगे, माफ़ करिएगा, 9 करोड़ से कंपनी का बिजनेस बढ़कर लगभग 19 करोड़ होता हुआ देखने को मिला है। और कंपनी के प्रॉफिट की अगर बात करें तो 12 लाख का कंपनी का प्रीवियस क्वार्टर में प्रॉफिट था और इस क्वार्टर में लगभग दोस्तों इस साल के क्वार्टर में लगभग 1.59 करोड़ का कंपनी का प्रॉफिट रहता हुआ देखने को मिला। तो थोड़े दोस्तों लैक्स में नंबर रहता है तो कंफ्यूजिंग होते हैं, लेकिन बस कंपनी के अगर आप नंबर्स देखेंगे, ग्रोथ देखेंगे तो वो आप देख सकते हैं। लैक्स में भी अगर आप देखेंगे तो काफ़ी एक्सपोनेंशियली कंपनी ने ग्रो किया है। एंड बोरोइंग्स की अगर बात करेंगे तो डेफिनेटली कंपनी के बोरोइंग्स और कंपनी का ऑब्जेक्टिव भी यही है कि आईपीओ लाने का कि कंपनी अपनी बोरोइंग जो है वो घटाती हुई देखने को मिलेगी। रिजर्व्स आप देख सकते हैं, सरप्लस देख सकते हैं, नेटवर्थ कंपनी की देख सकते हैं और कंपनी के की फाइनेंशियल्स अगर आप देखेंगे तो ये देख सकते हैं आप, आर ओ ई कंपनी का है 118% का, जी हाँ 118% का आर ओ सी ई है, आर ओ ई है, आर ओ सी ई लगभग 35% का है, डेट टू इक्विटी 5.03 का है, ये थोड़ा सा कंसर्न है, बट ओवरऑल आर ओ सी अगर आप देखेंगे, आर ओ ई देखेंगे तो वो बहुत शानदार है। और आर ओ एन डब्ल्यू आप देखिए 77% का है, तो ये ग्रोथ वाली कंपनी है, डेफिनेटली यहाँ पर क्लियरली विजिबल रहता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड यहाँ पर मिनिमम निवेश की अगर बात करेंगे तो 2000 का लॉट है, आपको 1,40,000 का मिनिमम निवेश यहाँ पर करना होगा। एंड रही बात आईपीओ के अलॉटमेंट की, तो 30 को क्लोजिंग है, 31 को अलॉटमेंट है और फिर रिफंड आ जाएंगे आपके 1 तारीख तक और लिस्टिंग यहाँ पर 2 तारीख तक होगी। तो यहाँ पर अगर आप दोस्तों 30 तारीख को भी अप्लाई करते हैं तो 31 को आपके रिफंड आते हुए देखने को मिल जाएंगे, 31 और फर्स्ट के तारीख को। तो ये बहुत अच्छी बात है। रही बात लिस्टिंग की, तो हमने बात कर ली, 2 तारीख को लिस्ट होगा। और यहाँ पर अगर अपन बात करें ऑफरिंग की तो सिर्फ रिटेल को 14.25 परसेंट शेयर ऑफर किए गए हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पर रिटेल में तो बहुत कम ही यहाँ पर अलॉटमेंट मिलता हुआ देखने को मिलेंगे। एच एन आई में 33 परसेंट रहते हुए देखने को मिला, टोटल मिलाकर 100 परसेंट का यहाँ पर इशू रहता हुआ देखने को मिलेगा। और यहाँ पर ग्रे मार्केट्स की अगर बात करें तो करंटली चित्तौड़गढ़ की वेबसाइट पर 171 परसेंट ऊपर ग्रे मार्केट है और चाणक्य की वेबसाइट पर भी 171 ग्रे मार्केट है। लगभग मैंने तीन से चार वेबसाइट देखी, हर वेबसाइट पर 171 परसेंट का प्रीमियम रहता हुआ देखने को मिल रहा है। 2000 शेयर का लॉट है और अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो एक सौ बीस रुपये का ग्रे मार्केट है, तो दो लाख चालीस हज़ार का यहाँ पर मिनिमम दोस्तों रहता हुआ देखने को मिल रहा है प्रॉफिट और सत्तर रुपये का प्राइस बैंड है। तो डेफिनेटली ये अच्छा आईपीओ है, इस आईपीओ में आपको जरूर अप्लाई करना चाहिए। अगर आप आखिरी दिन में अप्लाई करेंगे तो आपके पैसे आते हुए देखने को मिल जाएंगे। बस ये बात आपको ध्यान रखनी है, पाँच बजे से पहले पहले आपको अप्लाई करना है और कट ऑफ प्राइस जो है अपर प्राइस बैंड पर आपको ही सिलेक्ट करना है। तो ये अच्छा आईपीओ है, इस आईपीओ को जाने नहीं देना है। शानदार लिस्टिंग गेन प्लस लॉटरी आपके इस आईपीओ में लगती हुई देखने को मिल जाएगी। अब अगर delaplex की बात करें तो delaplex ipo 46 करोड़ का है। यहाँ पर कॉम्बिनेशन है फ्रेश इशुएंस का और ओएफएस का, जहाँ पर ओएफएस 11.52 करोड़ का है और फ्रेश इशुएंस लगभग 34.56 करोड़ का है। रही बात कंपनी की, तो कंपनी दोस्तों एक यूएस बेस्ड कंपनी है, जहां पर कंपनी जो है सॉफ्टवेयर कंसल्टिंग करती हुई देखने को मिलती है, सर्विसेज देती हुई देखने को मिलती है, achieve achieve growth revenue and market place value. तो basically company software development solution based company है एंड बेसिकली कंपनी क्या है, सर्विसेज प्रोवाइड करती है इंडिया में और यूएई में और दोस्तों यूएसए में। यहाँ पर कंपनी के दोस्तों कामकाज रहते हुए देखने को मिलते हैं। फाइनेंशियली अगर अपन देखेंगे तो जीरो डेट कंपनी है एंड प्रॉफिट की अगर बात करेंगे तो 404 लाख से बढ़कर कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 790 लाख पर रहता हुआ देखने को मिला है। तो अच्छी ग्रोथ है कंपनी की, अच्छी खासी स्टडीली ग्रोथ कंपनी करती हुई देखने को मिल रही है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर एंड यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर। एंड यहाँ पर अगर आरओई की बात करेंगे तो 40.45 परसेंट का आरओई, आरओसी 56 परसेंट का, आरओएनडब्ल्यू 56.73 परसेंट का। तो फंडामेंटली कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहती हुई देखने को मिल रही है, अच्छी स्टेबिलिटी यहाँ पर देखने को मिल रही है। और पी की भी अगर बात करेंगे तो 20 से 22 से नीचे का पी मल्टीपल्स पर पोस्ट आईपीओ रहता हुआ देखने को मिलेगा। तो अच्छे वैल्यूएशन पर कंपनी अपना आईपीओ लाती हुई देखने को मिली है। और ओवरऑल अगर कंपनी की रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो कम सबसे पहले कंपनी एपीएस यानी advertisement sales and marketing expense को इंक्रीज करना चाहेगी फंडिंग से। उसके बाद दोस्तों अपनी फंडिंग से कैपिटल इंक्रीज करके कंपनी आप कह सकते हैं ग्रोथ करती हुई देखने को मिलेगी और other general and corporate purpose के लिए कंपनी अपना आई आईपीओ लाती हुई देखने को मिली। और यहाँ पर बोरोइंग्स है नहीं तो कंपनी को कोई रीपेमेंट ऑफ बोरोइंग्स नहीं करनी है। रही बात दोस्तों इस इशू की, तो दोस्तों एक लाख पंद्रह हज़ार दो सौ रुपये का ये इशू रहता हुआ देखने को मिलेगा। छः सौ शेयर का लॉट है एंड यहाँ पर रिटेलर्स को thirty three point two three percent share offer किए गए। रही बात इसकी ग्रे मार्केट की, तो दोस्तों करंटली वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का प्रीमियम चित्तौड़गढ़ और चाणक्य दोनों वेबसाइट पर चलता हुआ देखने को मिल रहा है और 600 का लॉट है। उस हिसाब से अगर अपन प्रॉफिट पर लॉट की बात करेंगे तो पचहत्तर हज़ार रुपये का लॉट यहाँ पर रहता हुआ देखने को मिल रहा है। तो शानदार लिस्टिंग गेन इसमें भी मिलता हुआ देखने को मिलेगा दोनों आईपीओ में। आप अप्लाई करके चले, अगर आपके पास फंड्स की कमी है तो आप सबसे पहले फ़ोन बुक में अप्लाई करें, उसके बाद दोस्तों आप इस आईपीओ को देखें। एंड एक और नया आईपीओ भी खुलता हुआ देखने को मिलेगा मेगाथर्म, तो उसमें भी अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जरूर अप्लाई करके चल सकते हैं। बाकी डेफिनेटली दोस्तों एक बार फिर मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसे में आईपीओज में लॉट बड़ा रहता है तो रिस्क भी ज़्यादा रहता है।
इसमें इलिक्विडिटी का प्रॉब्लम रहता हुआ देखने को मिलता है। अगर आपको आईपीओ मिल जाता है तो आपको एक साथ सारे शेयर बेचने होंगे, एक एक शेयर आईपीओ में नहीं बिकते। अगर आपको खरीदने भी हैं तो सारे छः सौ का छः सौ शेयर खरीदने होंगे, बेचने भी है तो छः सौ छः सौ शेयर बेचने होंगे। तो कई बार क्या है, अपर सर्किट्स और लोअर सर्किट्स में शेयर्स लॉक हो जाते हैं तो फंस जाते हैं लोग। तो इसलिए आप थोड़ा सोच समझ कर ही आईपीओ में अप्लाई या अवॉइड करें। Thank you for this video.